खटीमा वनिवभाग को मिली बड़ी सफलता आपको बता दें खटीमा वनिवभाग की टीम ने चेकिंग के दौरान देड़ की लोग कीड़ा जड़ी यानी यारसा गंबू के साथ दो लोगों को गिरफतार किया जिसकी कीमत लगभग 20 से 25 लाग के करीब आंकी गई है तो वहीं पकड़े गए दोनों आरोपी तसकरों के खिलाफ वनिवभाग के उच्चा अधिकारियों के आदेश पर 6 लाग का जुर्माना लगाया गया है जिसके बाद उन्हें छोड़ दिया गया खटीमा से केदार सोनकर की रिपोर्ट तो एक कार जो है आथी वी रिखाई दी हमें डानादासाकर डैम से जिसको को देखा ओर गाड़ी तर्न करके वापस हो घया तो हमको कुछ सक्वा कि इस गाली में कुछ नापट जरू है जया तो हैंा को त्यूनों से जिए टिक्षा कर्टों करते ज्या है तो उसमें एक गाड़ी चला रहा था नेगी नाम के रगा है उसको हमने पगड़ लिया उसे पूस्ताज करी पूस्ताज के दोरां उसने बताया कि मेरे द्वारा जो है बद्रेशन बद्रेशन के बाइशन पूस्ताज करें के लाजवानी बिया इसकी पर लुकेशन के आधर पर यह जो carbohydrate के विश्ताज के दोरा है नेपाली मुल्का धर्मा नाम का एक जख्ती है जो जिसके पास है हमने कीड़ा जड़ी पराप्त करी और इसके द्वारा यह बताए गया कि यह जड़ी जो है मैं खण परियाग से लेकर आया हूं और इसको हो सकता वो नेपाल ले जाता या कही अन्य उसको जै को इसका सौधा होगा इसको महां सब्सक्राइब करता है उसको जह किया जड़ी तो एक किलों 500 ग्राम जड़ी निकली उसको तत्काल जो हमने जारा हर्द बना करके सीज कर दिया गया और रेंज का रहें में लाकर के जो है उसकारी को निदेशा अंसार जड़ी को हमने जबतर जो दोनों दोन ना जड़ी है उन अपरेदियों से छह लाग रुप्या सरकारी मोजा है दंड के जड़ी आप जिया और चालाम जड़ा उसको हमारे जरा बैदीजमा भी पर दिया जा और जो गाड़ी को जैड़ी को जैड़ी जो ए बुलबा करके इसको उसको पाड़ी मुए इसको द